तंसनी ओफ इंडिया अयूब और 28 वर्षिय नरेंद्र के रूप में हुई है मृतक और सभी आरोपी गोविनपुरी के रहने वाले हैं दक्षिन पूर्व जिला डीसीपी ईशा पांडया ने बताया कि दिनाख 6 नवंबर 2021 को थाना गोविनपुरी में एक PCR कॉल प्राप्थ हुई फोन करने वाली लड़की ने बताया कि कुछ लोगों ने उसके पिता को बहुत बुरी तरह से पीटा है जिससे वो गंभीर रूप से घायल हो गए हैं और बेहोश पड़े हैं गोविनपुरी थाना पुलिस टीम तुरंथ ही मौके पर पहुँची पुलिस के पहुचने से पहले ही घायल व्यक्ति को उसके परिवाजन इलाज के लिए सफदर जंग अस्पताल लेकर चले गए थे घायल व्यक्ति की पहचान सी 554 नवजीवन कैंप गोविनपुरी निवासी 38 वर्षिय राजेंद्र कुमार उर्फ तंभी के रूप में हुई सफदर जंग अस्पताल में इलाज के दोरान डॉक्टर ने घायल राजेंद्र कुमार उर्फ तंभी को मृद घोशित कर दिया मृतक के सीने, पेट और गर्दन पर चोट के गंभीर निशान थे मृतक के दामाद के बयान पर थाना गोविनपूरी में एफायार संख्या 641 बटा 21 धारा 302 बटा 201 आईपीसी के तहत मामला दर्जकर जाज शुरू कर दी दक्षिन पूर्व जिला डीसीपी ईशा पांडेय ने बताया कि अपराधियों को दबोचने के लिए एसेचो गोविनपूरी गुर्देव सिंग के नित्रित्वर में इंस्पेक्टर संदीप राथी, एसाय तालिप चौदरी, हेड कांस्टेबल धीर सिंग, हेड कांस्टेबल नवीन, कांस्टेबल रंजीत और कांस्टेबल महेश की एक टीम बनी मौके पर पहुची क्राइम टीम ने वारदात स्थल का मुआयना कर सबूत खोजे टीम ने स्थानिय मुकबिरों का जाल बिछाया, मृतक के परिवारजनों ने कुछ लोगों पर संदेह जताया था इसने नरंजन को लोगों आए तक है तो इसने का इसने मिर को आकर उठाया, वाभी देखो जर्ण आया अदिरेन आयाए, तरके बोल जाज टीम ने संदिग्धों के कॉल डिटेल रिकॉर्ड ठंगा ले मुखपिरों से मिली सीक्रिट इंफिमेशन और लोकल सविलांच से पुलिस टीम ने मुर्डर मिस्टरी का खुलासा कर दिया टीम को पता चला कि जिन लोगों ने मृतक राजेंद्र कुमार उर्फ तंभी को पीटा था उनका मृतक से पैसे के लेंदेन का विवाद चल रहा था मामले का खुलासा करने और आरोपियों को दबोचने के लिए पुलिस टीम ने दिन रात एक कर दिया आखिर कार जाज टीम की मेहनत रंग लाई पुलिस टीम को पता चला कि कुछ दिन पहले जुए में जीते पैसों को लेकर मृतक राजेंद्र कुमार उर्फ तंभी और सस्पेक्ट शिव के बीच काफी गर्मा गर्मी हुई थी शिव ने मृतक राजेंद्र को देख लेने की धंकी दी थी टीम ने सस्पेक्ट शिव के मोबाईल को सविलांस पर लगा दिया मोबाईल से लोकेशन मिलने के बाद शिव के घर पर छापे मारी कर उसे दबोच लिया कड़ी पूचताच में सस्पेक्ट शिव टूट गया और वार्दात को अंजाम देने की बात कबूल कर ली आरोपी शिव के कबूल नामे पर वार्दात में शामिल नरेंद्र, अयूब और एजाज नामक लड़कों को भी पुलिस ने दबोच लिया इंटेरिगेशन में आरोपियों ने खुलासा किया कि सभी मिलकर एक साथ ताश खेलते थे जुए के पैसे को लेकर मृतक राजेंद्र कुमार उर्फ तंभी ने शिव की बेजज़ती कर दी थी जिसको शिव ने दिल पर ले लिया था महिज़ती का बदला लेने के लिए सभी आरोपियों ने प्लान बना कर 6 नवंबर 2021 को मृतक राजेंद्र कुमार उर्फ तंभी को ताश खेलने के बहाने घर से बाहर बुला कर चाकु घोप घोप कर मार डाला इक उसके डेढ़ दो बजय के और नीचे ममी के पास दो लड़के आए दो लड़के आके देज की दर्वाजा कटकट आ रहे थे तो ममी ने बोला का भाई याजक तो प्लाड तो प्लाइभ तंभी भाय ने न दस जार पर मांगे और ममी ने का मेरे पास नहीं है तो लड़कों ने बात कर वाया तो ममी ने बोला तो उन्होंने ऐसा बोला नहीं मेरे पास नहीं है तु है कांग उन्होंने का बैठा मैं आ जाओंगा तुम दे दो ममी ने बात कर दे लिए और उसके बात के फोन से चुफ आगे हैं किस वर्षी आरोपी शिवा पुत्र मुकेश नवजीवन कैम्प गोविन पूरी का रहने वाला और स्कूल ड्रॉप आउट है 32 वर्षी आरोपी एजाज पुत्र जमील एहमद नवजीवन कैम्प गोविन पूरी का रहने वाला और स्कूल ड्रॉप आउट है यह वसंत कुन जिलाके में दूद सप्लाई करता था 36 वर्षी आरोपी मोहमद अयूब पुत्र मोहमद याकूब नवजीवन कैम्प गोविन पूरी का रहने वाला और स्कूल ड्रॉप आउट है यह एक वैंडर है जो ओखला मंडी के पास बिक्री करता है 28 वर्षी आरोपी नरेंद्र उर्फ बजरंगी पुत्र बलराम नवजीवन कैम्प गोविन पूरी का रहने वाला और स्कूल ड्रॉप आउट है वो आर्डी मार्क पर आटो रिक्षा चलाता था पुलिस ने आरोपियों के पास से एक खून से सना चाकू और आरोपी व्यक्तियों के खून से सने कपड़े बरामद कर लिए है संसनी ओफ इंडिया नेट्वर्क अपने आसपास होने वाले क्राइम से सजग रहने और क्राइम वीडियो देखने के लिए संसनी ओफ इंडिया यूट्यूब चैनल को लाइक शेर और अगर आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि हर क्राइम से आप रहे जागरूब